तो hey guys, welcome back to your channel Trading University. दोस्तों आज की वीडियो रहने वाली बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट, एक बहुत ही ज्यादा हॉट, मैं बोलूंगा सबसे ज्यादा हॉटेस्ट बैंक के बारे में बात करने वाला है, जो कि हमारा रहने वाला है kotak Mahindra Bank. दोस्तों इस शेयर में जो जिस टाइप की न्यूज चल रही है, जिस टाइप का लेटेस्ट लेटेस्ट मैं बोलूंगा भरी पड़ी यूट्यूब पे वीडियोस, कहीं ना कहीं मैं बोलूंगा इन्वेस्टर्स को, रिटेलर्स को, जो ऑप्शन ट्रेड कर रहे हैं इसमें दोनों साइड मैं बोलूंगा काफी ज्यादा काटा जा रहा है। अभी जब मैं आप लोगों के लिए वीडियो बना रहा हूँ, the stock is approximately up 5.6 percentage. अभी जो प्राइस चल रहा था 1633 का चल रहा था जब मैंने वीडियो बनानी शुरू करी थी, अभी चल रहा है 1630 का। अभी रिसेंटली हमें आरबीआई की गाइडलाइंस के अकॉर्डिंग एक न्यूज देखने को मिली थी स्टॉक में, kotak Mahindra Bank में, कि जो 6 महीने के लिए इनके कुछ IT system में इरेगुलरिटीज थी, जिसकी वजह से ये न्यू क्रेडिट कार्ड्स आप इशू नहीं कर सकते थे। उसके बाद आज क्या हुआ, इनके क्वार्टरली रिजल्ट्स आए तो जेपी मॉर्गन और जितने जितने बड़े बड़े आपके हेज फंड्स हैं, जितने बड़े आपके म्यूचुअल फंड्स हैं, पीएमएस सर्विसेज हैं, बड़े बड़े, मतलब मैं बोलूंगा दस हजार करोड़, बीस हजार करोड़ से ज्यादा वाले, सो उन्होंने इसकी जो रेटिंग बहुत ज्यादा अपग्रेड कर दी और जितने भी आरबीआई के लॉसेस थे, जितने भी इनको दिक्कतें आ रही थी वो बिल्कुल मिटा दी। और सारे जितने भी मैं बैंक्स के बारे में बात कर रहा हूँ, जितने भी मैं ऐसे हेज फंड्स के बारे में आपसे बात कर रहा हूँ, उन लोगों ने इसका जो target दिया है रिसेंट के हिसाब से वो 2000 के ऊपर का दिया है, 2050 का target दिया है। सो कहीं ना कहीं मैं बोलूंगा बहुत ज्यादा पॉजिटिव न्यूज जो है Kotak Mahindra Bank के लिए रहने वाली है। So guys important level discuss करने वाले हैं, stop loss, target, trailing SL, trailing targets, support resistance, demand supply zone, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट वीडियो रहने वाली है, स्पेशली जो लोग सोच रहे हैं कोटक को एग्रीगेट करने का, because it is at an excellent excellent investing levels, या फिर जिन लोगों के पोर्टफोलियो में ऑलरेडी है और उन्होंने नीचे के लेवल्स पे और खरीदा, बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट लेवल रहने वाली है, because I am pretty sure बहुत ज्यादा जो मेरी प्यारी जनता मेरे को वीडियो देख रही है, ऑलरेडी उनके पास कोटक ऑलरेडी है, because this is an excellent excellent bank. कहीं ना कहीं जब स्टॉक चलना शुरू हुआ था तब से ही वो पिट गया है। अगर मैं बात करूं 3 दिन की, सो अगर मैं वीकली टाइम फ्रेम पे बात करूं, जैसे कि आप देख पा रहे हो ये जो कैंडल बनी है जब हमारा गैप डाउन खुला था कोटक, सो उस दिन की जो क्लोजिंग आई थी वो 10.27% नेगेटिव आई थी। और एक और वीक की जब कैंडल देख पा रहे हैं वो अगेन 3.84% नेगेटिव क्लोजिंग हुई थी। और आज की वजह से आपको कहीं ना कहीं, जैसे कि हमने हमने बात करी थी, सो कोटक इज अप्रॉक्सीमेटली अब 5.41% जब आप लोग के लिए वीडियो बना रहा हूँ। सो गाइस स्टार्ट करते हैं अपने लेवल्स का एनालिसिस, ठीक है। मैंने आप लोगों के लिए अभी 50 SMA और 200 SMA लगा रखा है। तो गाइस अभी जैसे 1629 का ट्रेडिंग प्राइस चल रहा है, जो ट्रेडिंग प्राइस अभी चल रहा है, अगर मैं Kotak Mahindra Bank की बात करूं, जो ट्रेडिंग प्राइस चल रहा है वो चल रहा है 1629 के अप्रॉक्स, ठीक है। 1629 का ट्रेडिंग प्राइस चल रहा है। अब कुछ इंपॉर्टेंट सपोर्ट रेजिस्टेंस के लेवल के बारे में बात कर लेते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट लेवल्स रहने वाले हैं। एक हमें ट्रेंड लाइन भी ऊपर से देखने को मिल रही है, मल्टीपल ट्रेंड लाइन्स में बोलूंगा हमें देखने को मिल रही है, मल्टीपल ट्रेंड लाइन्स हमें मल्टीपल ट्रेंड लाइन्स देखने को मिल रही है। और ये मल्टीपल ट्रेंड लाइन्स ऐसी हैं कि जब एक, एक का ब्रेकआउट होगा तो उस पर रिटेस्ट होगा, फिर दूसरी का ब्रेकआउट होगा उस पर रिटेस्ट होगा, तो वैसी मल्टीपल ट्रेंड लाइन्स हमें कहीं ना कहीं देखने को मिल रही है। So guys important support resistance के लिए बात कर लेते हैं। सो गाइस जो आपका एस वन रहने वाला है, पहला और बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट सपोर्ट वो आपका रहेगा 1600 का लेवल, एस टू आपका रहने वाला है पंद्रह सौ से लेके पंद्रह सौ पच्चीस का लेवल, ठीक है। और दोस्तों जो थर्ड सपोर्ट रहने वाला है आपका एस थ्री, वो आपका रहेगा सीधा चौदह सौ का level, which is extremely rare. मेरे को नहीं लगता अब जिस टाइप से रैली दी है इसने हमें वापस नीचे के लेवल्स देखने को मिलेंगे, बट कुछ भी हो सकता है, कोई भी न्यूज़ आ सकती है स्टॉक में, ठीक है। तो उसके लिए हमें प्रिपेयर्ड रहना है, इसी टाइप से हमें एवरेजिंग करनी होती है, इसी टाइप के हिसाब से हमें इन्वेस्टिंग करनी होती है। अभी मेरे को एक चीज़ बताओ, जिन लोगों ने भी गलती करी थी, जिन लोगों ने अपना विश्वास उठा लिया था कहीं ना कहीं, जिनके पास ऑलरेडी kotak Mahindra Bank है कि इतना गिर गया है अब तो और गिरेगा तब खरीदेंगे इसको, यार जब गिर रहा है आपको पता है, so why you are not investing in stock you are already holding. Percentage terms के हिसाब से इन्वेस्ट करो भाई। स्टॉक पंद्रह परसेंट करेक्ट हुआ था और अगर आपने फिर भी आपका ऑलरेडी है हायर लेवल से आपने इन्वेस्ट नहीं करा, so you are not an investor. आप बहुत मतलब डरे हुए हो, आप सहमे हुए हो, because if you are trading in the stock markets, if you are involve in the stock markets, you have to take the risk. थोड़ा बहुत रिस्क आपको लेना पड़ता है क्योंकि हम बहुत ज़्यादा हायर रिटर्न्स एक्सपेक्ट करते हैं, तो उस हायर रिटर्न्स के you know expectation में हमें रिस्क लेना पड़ेगा। अब हमें अगर हमें रिस्क लेना ही नहीं है तो भैया एफडी करा लो, एफडी में पैसा डाल दो, उसके भरोसे बैठे रहो। मार्केट्स में आपको ट्रेड करने की कोई जरूरत नहीं है अगर आप रिस्क नहीं ले सकते। S one, S two, S three. S one आपका रहने वाला है सोलह सौ का लेवल, एस टू आपका रहने वाला है पंद्रह सौ से पंद्रह सौ पच्चीस का लेवल, थर्ड सपोर्ट आपका रहने वाला है चौदह सौ का लेवल। सो गाइस अब जरा इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस के बारे में बात कर लेते हैं कि क्या इंपॉर्टेंट रेजिस्टेंस रहने वाली है। दोस्तों अगर मैं आर वन की बात करूं, अभी सोलह सौ बत्तीस के आसपास का प्राइस चल रहा है, आर वन आपका रहेगा सत्रह सौ का लेवल, are to आपका रहेगा अठारह सौ से लेके अठारह सौ पचास का लेवल, ठीक है। और जो आपका दोस्तों आर थ्री रहने वाला है ना, आर थ्री आपका सीधा दो हज़ार का लेवल रहेगा। और अगर कहीं ना कहीं हमें दो हज़ार के ऊपर भी एक पॉजिटिव क्लोजिंग, जो कि मेरे को लग रहा है बहुत जल्दी देखने को मिलेगी, अगर हमें पॉजिटिव क्लोजिंग दो हज़ार के ऊपर के लेवल देखने को मिल रहे हैं ना, अगर आपका जो फोर्थ रेजिस्टेंस रहने वाला है ना, वो सीधा आपका बाईस सौ का लेवल रहेगा, ठीक है, जो कि कहीं ना कहीं अप्रॉक्सीमेटली इसका ऑल टाइम हाई है, बाईस सौ के ऊपर का अप्रॉक्सीमेटली ऑल टाइम हाई है, बाईस सौ पचास या बाईस सौ पच्चीस के आसपास का। एटीएच का ही target कहीं ना कहीं मैं बोलूंगा एक पॉजिटिव जो हमारे बड़े बड़े बैंक से बड़े बड़े हेज फंड्स उन्होंने दिया है, all because of excellent results, ठीक है। सो गाइस I आपको इंपॉर्टेंट सपोर्ट और रेजिस्टेंस के लेवल अगर जो हमने kotak Mahindra Bank के बारे में बात करी वो क्लियर हो गए होंगे। अब गाइस जरा कंपनी की बैलेंस शीट पे चलते हैं, स्क्रीन डॉट इन पे एनालाइज करते हैं कि किस टाइप की हमें बैलेंस शीट देखने को मिल रही है। सो गाइस अगर मैं मार्केट कैपिटलाइजेशन की बात करूं kotak Mahindra Bank की, the market cap of Kotak Bank is approximately three lakh twenty three thousand nine hundred ninety one crore. The PE of the stock, the price to earnings ratio is approximately seventeen point eight percentage. ROCE, return on capital employed, is approximately eight point seven five percentage. Current price is as you can see one six three zero. इसको रिफ्रेश करूंगा तो करंट uh, मार्केट के हिसाब से प्राइस भी रिफ्रेश हो जाएगा आपका। Book value of the stock is approximately five sixty three. ROE, return on equity is again approximately sixteen point three percentage. आप डिविडेंड यील्ड देख सकते हो जीरो पॉइंट वन जीरो है। अब जरा नीचे देखते हैं, अब प्रोज एंड कॉन्स के बारे में बात करते हैं थोड़ा। So positives of the company are, the company is expected to give a good quarter, which it has. Company has delivered a good profit growth of 20.4 CAGR, compounded annual growth rate, over the last five years. और दोस्तों अगर मैं कॉन्स की बात करूं जो कि नेगेटिव्स रहने वाले हैं, stock is trading at approximately 2.86 times its book value. Contingent liabilities of rupees five lakh eight thousand fifty eight crore. Earnings include an other income of thirty eight thousand crore. ठीक है। सो गाइस अगर आपको पता है Kotak Mahindra Bank belongs to the private sector.
सो, अगर मैं देखूँ कंपेयर करूँ, सो फोर्थ नंबर पे आता है ये HDFC Bank is a market leader, second is ICICI Bank, third is Axis Bank, fourth is Kotak Mahindra Bank. और ये जो जितना भी आपको डेटा दिख रहा है, this is in the decreasing order of market capitalization. You can see the maximum market capitalization is held by HDFC Bank, उसके बाद आईसीआईसीआई बैंक, उसके बाद एक्सिस बैंक और उसके बाद आपको kotak mahindra bank आता है। और आप कंपेयर कर सकते हो कि कौन सा स्टॉक आपके लेवल्स के हिसाब से इन्वेस्टेबल है। आप इसमें आपको सारा डेटा दिख जाएगा, quarterly results, quarterly profit variations कितनी है, आरओसीई कैसा है स्टॉक का, जो और you know sector में ऑलरेडी कॉम्पिटिटर्स हैं। तो ये डेटा बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है जब आपको एनालाइज करना होता है या किसी स्टॉक में इन्वेस्ट करना होता है कि यार वो पूरा सेक्टर कैसे परफॉर्म कर रहा है, उस सेक्टर में जो और स्टॉक्स हैं वो कैसे परफॉर्म कर रहे हैं, ठीक है। तो दोस्तों थोड़ा नीचे चलते हैं, ठीक है। तो दोस्तों अगर मैं रेवेन्यूज़ की बात करूँ, अगर मैं रेवेन्यूज़ की बात करूँ सो 2022 से स्टार्ट करते हैं। सो रेवेन्यू में अभी हम कंसोलिडेटेड रिजल्ट्स ही देख रहे हैं, ठीक है, स्टैंड अलोन नहीं देख रहे हैं। We are judging the company on the parameters of its operations in India and abroad combined, ठीक है। रेवेन्यू की बात करें दोस्तों अगर, सो मार्च 2022 में 8,838 करोड़ का रेवेन्यू था, जून 2022 में 9,164 करोड़, उसके बाद सितंबर 2022 में 9,000 अप्रॉक्सीमेटली 10,000 करोड़, दिसंबर 2022 में 11,000 करोड़, मार्च 2023 में 12,000 करोड़, जून 2023 में अप्रॉक्सीमेटली 12,900 करोड़। अगर मैं सितंबर 2023 की बात करूँ अप्रॉक्सीमेटली 13,700 करोड़, दिसंबर 2023 में बात करूँ सो 14,500 करोड़, एंड अगेन मार्च 2024 जो हमारा लेटेस्ट क्वार्टर था उसमें बात करें तो 15,150 करोड़ की हमें अप्रॉक्सीमेटली रेवेन्यूज देखने को मिल रहे थे। दोस्तों अगर मैं पीबीटी की बात करूँ जो कि मेरा प्रॉफिट बिफोर टैक्स होता है, अगर मैं 2023 की बात करूँ तो मार्च 2023 में जो आपका पीबीटी था, प्रॉफिट बिफोर टैक्स निकल के आ रहा था, वो अप्रॉक्सीमेटली 5,989 था। पीबीटी में हमें प्रॉफिट बिफोर टैक्स में डिप देखने को मिली थी जून 2023 के क्वार्टर में, जब हमें रिजल्ट्स हमें डेटा देखने को मिला था, वो हमें देखने को मिला था 5,586 करोड़ का, जो कि पहले अप्रॉक्सीमेटली 6,000 करोड़ था। अगर मैं सितंबर 2023 की बात करूँ सो 5,888। अगर मैं दिसंबर 2023 की बात करूँ जो पीबीटी प्रॉफिट बिफोर टैक्स था हमारा वो था 5,614। आप एक चीज़ देख पा रहे हो कि जो हमारा मार्च 2023 का डेटा था अभी तक वो रिकवर नहीं हुआ है, बट मार्च 2024 का जो डेटा है उसमें 6,775 करोड़ का PBT profit before tax, excellent PBT हमें देखने को मिला kotak mahindra bank का। और दोस्तों इसमें हमें एक चीज तो क्लियर है, अभी तक का maximum net profit is again in March 2024 which is approximately 5,337 crore. दोस्तों थोड़ा नीचे चलते हैं, अगर जरा रिजर्व्स और बोरोइंग्स के बारे में बात करें कंपनी की, ठीक है, तो अगेन बैंक है, बैंक का काम ही फाइनेंसिंग का होता है, एक जगह से पैसे लेके दूसरी जगह देना। सो जो कंपनी के रिजर्व्स हैं, मैक्सिमम रिजर्व्स हैं अभी तक के, मार्च 2023 का भी डेटा हमें दिख रहा है which is approximately 1,10,821 crore. उससे पहले मार्च 2022 में 95,000 करोड़ के अप्रॉक्स थे। अब I am pretty sure March 2024 का जो डेटा आएगा उसमें भी हमें एक अच्छा राइज रिजर्व्स में देखने को मिला था। दोस्तों अगर मैं बोरोइंग्स की बात करूँ तो जो बोरोइंग्स है company which is approximately 4,18,307 crore, उससे पहले मार्च 2022 में 3,65,247 करोड़ के हमें बोरोइंग्स kotak mahindra bank पे देखने को मिली थी। अब जरा दोस्तों कुछ इंपॉर्टेंट शेयर होल्डिंग पैटर्न के बारे में डिस्कस कर लेते हैं। अब इसमें हमें देख पा रहे हैं कि जो प्रमोटर्स की होल्डिंग है, जो मैं रिसेंट क्वार्टर, तो दोस्तों मार्च 2024 का जो मैं रिसेंट क्वार्टर देखने को मिला था उसमें जरा प्रमोटर होल्डिंग भी डिस्कशन कर लेते हैं। 25.90% हमें प्रमोटर की होल्डिंग देखने को मिली थी। अगर मैं बात करूँ प्रीवियसली जो कि आपकी अप्रॉक्सीमेटली हुआ करती थी, जैसे अभी 25.90 विजिबल है, उससे पहले दिसंबर 2023 में हुआ करती थी 25.9191 और 25.91 से सितंबर 2023 में पहले जाएंगे तो 25.92 परसेंटेज हुआ करती थी। अगर मैं एफ आई आईज की बात करूं, so F I Is have been decreasing their stake, जितना एफ आई आईज डिक्रीज कर रहे हैं उतना डी आई आईज इंक्रीज कर रहे हैं। बट हमें रिसेंटली पब्लिक की शेयर होल्डिंग में भी इंक्रीज देखने को मिला था। अगर मैं दिसंबर 2023 से बात करूं तो दिसंबर 2023 में 12.92 परसेंटेज अप्रॉक्सीमेटली पब्लिक की शेयर होल्डिंग थी, जो कि इंक्रीज होकर 13.11 कर दी गई, ठीक है। उससे पहले 13.11 परसेंटेज पहले भी करी गई थी, which is approximately the quarter of September, September 2023 की मैं बात कर रहा हूँ, उसमें भी 13.11 परसेंटेज पब्लिक की शेयर होल्डिंग करी गई थी। उससे पहले अगर मैं बैलेंस शीट में देख पा रहा हूँ तो जो मैक्सिमम होल्डिंग मेरे को दिख रही है रिसेंट के हिसाब से वो 16.61 परसेंटेज दिख रही है, वो जो कि हुआ करती थी जून 2021 में। तो कोई दिक्कत नहीं है स्टॉक में। अब जो रिसेंट डेटा दोबारा आएगा, I am pretty sure उसमें जो पब्लिक की शेयर होल्डिंग है ना, जो पब्लिक की शेयर होल्डिंग है, I am expecting it to be lowest, I am expecting it to be lowest, ठीक है। अभी तक की जितनी भी पब्लिक की शेयर होल्डिंग हमें दिख रही है अभी तक की lowest I am pretty sure आएगी, क्योंकि this the stock is at, मतलब मैं बोलूंगा excellent stock, excellent balance sheet, excellent results, excellent technically, excellent fundamentally, जो भी मैंने अभी आपसे बात करी उसके according. So guys I hope आपको एक ब्रीफ एनालिसिस kotak Mahindra Bank का पसंद आएगा। हमारे चैनल Trading University पे जितनी भी हमने बातें करी सारी आपको समझ आई होंगी, जितनी भी हमने इन डेप्थ बातें करी टेक्निकली फंडामेंटली आपको दोनों समझ आई होंगी। गाइस हमारी इस वीडियो को उन लोगों के साथ जरूर शेयर करना अपनी फ्रेंड्स और फैमिली में जो स्टॉक को ऑलरेडी होल्ड कर रहे हैं, वो परेशान है कि क्या करा जाए, या फिर अगर किसी ने इसमें इन्वेस्ट नहीं करा है वो पहले के लेवल से होल्ड कर रहा है, so you should think about it that if you are investor और नॉट, क्योंकि इन्वेस्टर का ऐसा भरोसा एक मतलब एक बुरे क्वार्टर से या कोई न्यूज़ आने से नहीं बदलता। एक वो लॉन्ग टर्म ग्रोथ पर्सपेक्टिव से सोचते हैं। लॉन्ग टर्म ग्रोथ पर्सपेक्टिव से आप अभी भी देख रहे हो kotak Mahindra Bank को, तो it is at an excellent buying levels, excellent valuation. अगर मैं कहीं ना कहीं बात करूँ टेक्निकली फंडामेंटली दोनों के हिसाब से। सो गाइस अगर आप लोगों के पास Demat Account नहीं है, so free links Demat Account opening के आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएंगे। So you can go and open a free Demat account right now and you can start trading, investing in the Indian stock markets, be the commodity, be the derivatives, be the equity segment. So guys please like, share, subscribe to our channel. Thank you so much for watching all our videos. We'll be back for another great video for you. Thank you so much guys for watching. See you, bye.